इस वक्त हमें लखनाओ जाना होगा, देखिए लखनाओ में इस वक्त स्वामी प्रसाज मौरे मंच से संबोधित कर रहे है और अगर तेईस फिर्दी वाले अन्चुची जादी और जन्जाद के लिए हुई हिंदू हैं तो इन चववन फिर्दी और तेईस फिर्दी के आरश्ण को आप क्यों निगल गये, क्यों दूसरों के इनका हिस्णा दे दिया आप बड़े हिंदू के हम दर्द बनते हैं और यही नहीं मैं क्याबिनेट में था एक प्रस्ताव आया बीना एड़वर्ट्चिस में निकाले बीना आवेदन पत्र मांगे क्याबिनेट में चिकिष्णा शिक्षा विभाग का एक प्रस्ताव आया कि चूकि अंसूची जाद जन जाद और पिष्ण वरके अब भ्यार्थी उपलब्द नहीं हैं इसलिए इनकी जगा को शामान वरके से भर दिया जाए हमने काईबिनेट में करारा बिरोत किया हमारे बिरोत पर मुख्यमंत्री ने भी अपनी सेहमती जिताई सेहमती जिताने के बाद भी उस नियुक्ती पर रोक नहीं लगाई ये हम दर्दी है और हमने पूछा क्या आपने अड़ोर्टर में निकाला तो हमने ये कहां आपने निखा के छे एक बार बिज्यापन निकलता दुबारा निकलता तिबारा निकलता और तीनों बार में जब कोई आवेदन नहीं आते तो इस प्रकार की नोटिंग होती आपने बिना आवेदन लिए बिना एड़ोर्टर में काले ये लिख करके सीधे सीधे आपने पिष्णों और अंसुची जात अंसुची जन जात के आरच्छन के हिस्षे की सीठ सामानवर को दे दिया यही नहीं अब तो सरकारी संथान भी निजी छेत्रों में दे रहे हैं क्योंकि न रहेगी बास न बजेगी बहुत तुरी यानि जब सरकारी संथान निजी छेत्र में चले जाएंगे तो आरच्छन देने की जगई नहीं रहेगी आरच्छन अपने आप खत्म हो जाएगा क्योंकि निजी छेत्रों में आरच्छन वर्षे भी नहीं होता तो जोगी जी मैं ये कहना चाहता हूँ जोगी जी या बाबा जी कोई भी हो मैं ये कहना चाहता हूँ मुख्यमंत्री के कुर्शी पर बैट करके पाप करोगे और साथ ये शाथ है दौहाई देगो हिंदू की क्या आपकी नजर में कुछ बड़ी जात के लोग हिंदू है क्या अंसुची जात के नहीं है अंसुची जंजात के नहीं है पिछले वरके नहीं है तो वही दस पाँच परसंट अगर आपके हिंदू है तो तो आपका खटिया खड़ी बिस्तरा गोल हो लगता है क्योंकि बटवारे की लाइन आपने खीद दिया है आपके साथ खड़ी होगी और उसमें भी हम बटवारा करेंगे क्योंकि उन बड़ी जातियों में भी कुझे समान बादी चिंतन के हैं और कुछ अंबेतर बादी चिंतन के हैं इसलिए साथियों मैंने कहा इसलिए मैंने कहा आज कहाई यह जो कारकम है अभी तक तो यह समाजबादी बिचारकों का जमोड़ा था अब यह समाजबादी इसके साथ साथ लोहियाबादी के साथ साथ अंबेतर बादी बिचारदारा का भी जमोड़ा का स्रंगम हो गया और इसलिए आप यह भी कहना चाहते है बगल में उत्राखने तीन बार मुख्यमंत्री बदल सकते हैं आप पंच साल इंदार क्यों के उसी को बता रहा हूं यहां पर इतना जुलम जाती है तिया चार अन्या हो रहा था लखीमपूर की घटना हांत्रश की घटना गोरकपूर की घटना के साथ साथ दो दजन इसी घटनाएं हैं जहां यह फाई यार लिखने में आपने हिला वाली किया और साथ इशा जहां गोरकपूर जेड महिने के अंदर गगाह थाने में साथ हत्या हुई पांचवी हत्या हुई तो मैं स्वेम मौके पर पहुचा मैंने बलकिन यह कहा भी कि हो सकता है उत्रपरदेश में कानूं का राज हो लेकिन गगाह और गोरकपूर में गुंडा राज है मंत्री रहते मैंने कहा था यद्दिव कि कुछ टीबी वालों ने चलाया एक दो बार उपर से रोक दिया गया हो का लेकिन उसके बहुत जोद भी थानेदार नहीं इटाया गया और स्रियों ने यह टाया है क्यों क्योंकि वो जोगी बाबा कर जोगी बाबा की बिनादरी वाला था अब मेरे लोटने के बाद मेरे लोटने के बाद जब दो हत्या और हो गई यानि शाथ हत्या पूरा हो गया तब जाकर के यसो हटाया गया और स्रियों हटाया गया गगहा गोरकपूर गगहा बजार भी है गगहा थाना भी है गोरकपूर से 25-30 किलोमीटर आजमगरली रोट पर है यानि दो मोर्या मारे गये थे दो ब्राम हड मारे गये थे, एक दो बनिया मारे गये थे और एक अज्यात महिला की लास मिनी थी ये साथ अठ्या हैं, दो मोर्या दो ब्राम हड और दो बनियां और एक अग्यात मिला की लास ये एक महीना पांच-छा दिन के अंदर की सारी घटना है और कहते हैं कानून राज है और साथ है इशा मैंने सोचा था कि 14 साल बन बाद जहलने के बाद भारती जंता पार्टी को सत्ता में आने का मौका मिला है अकल ठिकाने हो गया होगा गरीबों दल्टों पिछणों के लिए काम करेगी लेकिन फिर वही कि जिन गलतों पिछड़ों घरीबु के ओड पर भारती ऋंतह पार्टी ने पूर्ड प्रचंड बहुमत की शरकार बनाई शरकार बनाने के बाद एक एक करके उन्ही को दफनाने की कोशिच करने लगी लेकिन भार्ती जन्ताफ पार्टी के निताओं से मैं कह देना चाहता हूँ 14 जनुरी का यह जो कारकम हो रहा है आज के बाद पुरु उत्रप्रदेश में एक ऐसा जंसे लाप उमनेगा और चलेगा एक ऐसी आंधी चलेगी एक ऐसी शुनामी चलेगी जिसमें भार्ती जन्ताफ पार्टी के पर्खचे उड़ जाएंगे कहीं भी ठीकाना नहीं मिलेगा और साथ इसाथ मैं यह भी कहना चाहता हूँ साथ इसाथ मैं अभी कहना चाहता हूँ श्वामी प्रशाद नोर्या ने पार्टी भले न बनाई हो लेकिन किसी भी पार्टी से हैंशियत कम नहीं रखते हैं उनके पास जनधार की कमी नहीं है आज हमने समाजवादी पार्टी के राशिय अध्यक्ष अखले श्यादो जी से हाथ दिसले मिलाला कि अखले श्यादो जी नवाजोवान है पढ़े लिखे है नई उर्जा है मैं प्रदेश के लाखों लाख करों लोगों का हजूम आपके निद्द के साथ खड़ा कर भारती जन्दा पाड़ी को नस्ता बहुत करने का काम करूंगा और साथ इशक मैं ये भी चुनोती देता हूँ मैं ये भी चुनोती देता हूँ जिसका मैं साथ छोड़ता हूँ उसका कहीं अता-पता नहीं रहता है हमारी बहन जी जिन्दा इसका जिन्दा मिशाल है जब तक साथ था बार-बार मुख्यमंत्री बनती थी उनको घमंड हो गया था एको आहंदुतियो नास थी बाबा सहब के मिशन से हड़ गई मानवर कांशी राम को भूल गई मानवर कांशी राम के सामाजिक परिवर्तन आंदलन को डुबोने का काम करने लगी मानवर कांशी राम जी के आँख मूनते ही मानवर कांशी राम जी का नारा बदल दिया था जो मानवर कांशी राम जी नारा दिया था जिसके जितनी संख्या भारी उसके उतनी भागेदारी बहन मावती जी मानवर कांशी राम किस नारे को बदल कर दूसरा नाराई जात किया कि जिसके जितनी तैयारी उसकी उतनी भागिदारी का मतलब थैली वालों के पीछे खड़ी हो गई मैंने बिरोध किया नहीं मानी साथ छोड़ दिया आज कहीं अता-पता दिखाई नहीं पड़ता उनका और मैं कहना चाहता हूं भारती जन्तापाटी उस दिन तक तीसरे अस्थान पर थी जब तक मैं बहुजन समाज पाटी में था बहुजन समाज पाटी नंबर एक पर थी उस दिन भारतियंता पार्टी तीश्रे पर थी, भारतियंता पार्टी तीश्रे पर थी अजय से ही, बहुदन समाज पार्टी छोड़ करके भारतियंता पार्टी के साथ तमा भारतियंता पार्टी आकास चड़ गई, अब भारतियंता पार्टी के लोगों को मेरे फिर कहना चाहता हू आपके बुरे दिन आ गए और साथ ही शाथ अब मैंने आपका स्वाथ छोड़ा मेरे बाद साथ छोड़ने वागलों का एक लंबा कतार चल रहा है आज के बाद भी ये इस्तिफा देने का सिल्ष़ा चलता रहेगा और साथ ही साथ दो हजार बाईश के विधान सबाद चिनों में जब दस तारीक को प्रणाम आएगा तो दो हजार सत्रा के पहले जो भारती जनता पार्टी का आकड़ा था 42 विधायक का और 45 विधायक का मैं दावे के साथ कहना चाहता हूँ इन नौजवानों की कूबत के बिना पर आपको फिर पुराने आकड़े दहाई पर लाके ख़़ा करने का काम करूँगा और साथ ही शाथ ये शुनामी भादपा को उखाड करके सीधे सीधे हिंद महासागर में ले जाकर के डुबोने का काम करेगी आज ही शोशर पर मैं यह भी कहना चाहता हूँ जिसके पीछे लाखों का हजूम हो आज कुरोना महामारी के चलते निर्वाचन आयोग ने निर्वाचन आयोग का भी शिष्टाचार पालन करने का निर्देश दिया है और साथ ही शाथ कुरोना प्रोटोकाल को भी पालन करने का निर्देश दिया है इसलिए आज केवल प्रमुख्र लोगों को बुलाया गया लेकिन आपका विक्रमाजीत मार्पूरा कालीदास मार्पूरा कालीदास विक्रमाजीत को जोड़ने वाला मार्पूरा लामेटेंडियर का पूरा मैदान इनकार करता हूँ उनसे भरा पड़ा हुआ है पड़ा पड़ा हुआ है और साथ ही शाथ जैसा की हमारे भाई डाक्टर ध्रूने कहा अगर कुरोना महारी नहीं होता निर्वाचा नायोग का चार सिंक्ता नहीं होता तो आज मौरे को आप सुन रहे थे और सौमी प्रसाद मौरे ने बीजेपी से लेकर बहुजन समाजवादी पार्टी पर निशाना साथा एक बार फिर हम आपको उनकी प्रमुक बाते सुनवाते हैं कैसे आज यहां पर इस मंच से उन्होंने कटाक्ष किया जब समाजवादी पार्टी गैशी यांधी चलेगी गैशी शुनामी चलेगी जिसमें भारती जन्दा पाटी के पर्खटे उड़ जाएंगे कहीं भी ठीकाना नहीं मिलेगा अरी सुम्वार से शुक्रवाद शाम छे बजे सिर्फ टीवी नाइन भारतवर्श पार